कहते हैं कि भगवान को जिससे सेवा करानी होती है भक्त उस सेवक को खुदी ढूंड लेते हैं गाध्यबाद की रहने वाली कृष्ण दासी तानिया के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ यू तो इनका नाम तानिया है लेकिन इने लोग कृष्ण दासी कहते हैं क्योंकि ये दिन भ दो हजार अठारा के फेरवरी में थी हम लोग कही गए वे थे तो महां से वापस आते टाइम हम लोग गए थे ब्रंदावन वो भी अमारी गाड़ी खराब हो गई थी इसलिए बस और हमने भीहारी जी के दर्शन किये वहां पर थोड़ी दर रुके और वहां से बस भीहारी तानिया के पास बर्तमान में कई सारे ठाकुर जी और राधारानी मौजूद है जो विबिन जगाओं से लाई गई है तानिया इन्हें अपने परिवार का ही सदस्य मानती है मेरे पास चार ठाकुर जी है और दो राधारानी है सबसे पहले मेरे माधव आये जो की डीलेस से आये थे फिर मेरे केश्रव आये जो की गाज़ेबाद से आये थे फिर उनके बाद मेरी कनक नन्नी आई जो खाटव शाम जी से आयी थी फिर मेरे कानोड़ा आये जो की चानल बगवान कृष्ण की बात हो और लीला ना दिखे ऐसा कैसे हो सकता है तानिया के साथ भी बगवान कृष्ण ने कई प्रकार की लीलाय की है जिन बारे में दानिया बता रही है अजी मेरे माधर में सब बहुत जादा चबरकार करते थे एक टाइम पहले जब यह अकेले ही थे तब इसम लोग नहीं थे हमारे साथ में तो तब उनकों सुलाते दूसरी साइट ते लेकिन वो सुबह मिलते क इसे और साइट से थे तो ऐसे करते करते फिर जब यह सब आने लगे तो इन लोग के विचवाद का शुरू अने स्टार्ट हुए जैसे थोड़ा सखाना खाया वा हुआ हुआ बहुत यह हम सब के साथ ही बात करते हैं ऐसा सब तानिया को यहां पर जिन्दगी पसंद नहीं आ रही है अब वो प्रेमनन महाराज से गुरुषद्चा लेकर वहीं पर बसना चाहती है मुझे प्रेमनन महाराज जी अच्छे लगता है इसम गुरुदिक शक्राक्त करना चाहती हूँ इनकी बताई भी बातों पे चलने का पूरा प्रयास करते हूं और जैसा वो कहते हैं वैसा करने की पूरी कोशिश करते हूं